Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आ गए हम फिर से नया कुछ लेकर। आज का नया शुरू करने से पहले हम आपको ये बता दें, जैसा कि आप पीछे देख ही रहे हैं कि ये है magnet brains test paper series. ये आपको टोटल 100% फ्री दिया जा रहा है। तो अब आप ये सोच रहे हो कि ये टेस्ट पेपर आपको 100% फ्री मिल रहे हैं, चलो फटाफट देख लेते हैं। बिल्कुल भी परेशान नहीं हुई है। हमारे चैनल यानी Magnet Brains पे आपको 100% सब कुछ फ्री मिलता है। ये नहीं कि सिर्फ ये टेस्ट पेपर आपको फ्री मिल रहे हैं, यहाँ पे आपको कोई भी चैप्टर देखना है, कोई टॉपिक देखना है, कोई भी चीज़ देखनी है, किसी भी क्लास की देखनी है, यानी कि क्लास किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक, हिंदी बोर्ड, आपका state board, Hindi medium, English medium, olympiad, NTSE, सभी कुछ 100% फ्री मिलता है। इसके लिए आपको कुछ भी पेमेंट नहीं करना पड़ता। हम कभी ऐसा नहीं करते कि हमने दो वीडियोस आपको दिखाए, उसमें आपने दो टॉपिक समझ लिए, अब आगे का जब आपको टॉपिक समझना है तो आपसे बोले कि आपको कुछ पे करना पड़ेगा तब आप देख पाओगे। ऐसा कुछ नहीं है। आप कोई भी वीडियो कितनी भी बार जब चाहें देख सकते हैं, 100% फ्री है। अब आते हैं आज के वीडियो पे। आज का वीडियो जैसे आप देख रहे हैं कि ये हमारा टेस्ट पेपर सीरीज है for class four to twelfth all subject. तो ये आपको 100% फ्री दिया जा रहा है क्लास फोर्थ से लेकर ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट के। ये आपके पर चैप्टर जो है आपका ये test period, test paper series issue किया जा रहा है आपको। तो ये हम क्यों कर रहे हैं, देखिए आपके बहुत सारे टेस्ट एग्जाम्स होते रहते हैं, तो उस बीच आप रिवीजन भी करते रहते हैं। तो अब आपको एक पल को ये डाउट लगता है पता नहीं मेरा रिवीजन कंप्लीट हुआ नहीं हुआ, क्या है, मुझे समझ में आया कि नहीं आया। तो बस ये सीरीज ये आपको चेक करने के लिए। अब आप कैसे चेक करोगे, इसमें तो हम आपके लिए आंसर्स भी लेकर आ रहे हैं। नहीं, आपको ये टेस्ट पेपर दो दिन पहले इसका पीडीएफ इशू करा दिया जाता है। आप इसको हमारे कम्युनिटी पोस्ट पे लिंक डाउनलोड कर सकते हैं। आप पूरे टेस्ट पेपर को, सीरीज को, जितना भी आपके टेस्ट पेपर मिलते जा रहे हैं हर सब्जेक्ट के, आपको दो दिन पहले, जिस दिन भी सोल्यूशन आएगा उससे दो दिन पहले आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। उस पीडीएफ को आप सॉल्व करके रखिए, दो दिन बाद इसका सोल्यूशन लेकर हम आपके पास आ जाएंगे, जैसे आज हम आए हैं सोल्यूशन लेके। तो कौन सा है ये अभी हम बताते हैं। तो आपने अभी तक इसको सॉल्व कर लिया होगा क्योंकि आपको दो दिन पहले ये मिल चुका है। तो अब ये कौन सा है, क्या है, ये अब हम देखते हैं। तो आज का जो टेस्ट पेपर है हमारा, ये class ninth Hindi course B. तो आपको पता है नाइन्थ में हमारे दो कोर्स चलते हैं, एक कोर्स ए चलता है, एक कोर्स बी चलता है। कोर्स बी में हमारी बुक्स चलती हैं स्पर्श और संचयन। तो आज का जो हमारा चैप्टर है वो स्पर्श भाग एक से है।
पाठ संख्या तीन है, अतिथि तुम कब जाओगे। बहुत अच्छी कहानी थी कि अतिथि आ जाते हैं, लेखक की जेब ढीली हो जाती है, वो पड़े रहते हैं, उनको जताने के लिए लेखक कितने तरीके तरीके करते हैं, मगर अतिथि हैं कि वो घर से जाने का नाम नहीं ले रहे और यहाँ लेखक का बजट बिगड़ता चला जा रहा है। तो ये पूरा हमने पाठ समझ लिया था। अब इसी पे आधारित हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो इसमें आपके ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों ही तरह के प्रश्न पूछे गए हैं, ध्यान रखिएगा क्योंकि आपके इन्हीं दोनों पैटर्न पैटर्न से आपको एग्जाम्स होते रहते हैं। तो चलिए, तो सबसे पहले जो हम शुरू करेंगे वो है हमारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। ऑब्जेक्टिव यानी बहुविकल्पीय प्रश्न। प्रश्न संख्या एक है, लेखक का बटुआ अंदर ही अंदर क्यों कांपने लगा? अब बटुआ एक निर्जीव वस्तु है, वो अंदर कांप रहा है, तो इसका क्या मतलब है? क्यों कांपने लगा था? क्यों उसे डर लग रहा था? किस चीज का डर था भाई? लेखक के बटुए में वाइब्रेशन हो रही थी। हम लोग के मोबाइल में वाइब्रेशन होती है ना, तो मोबाइल हिलने लगता है ना, तो शायद इसीलिए बटुए में भी वाइब्रेशन हो रही थी। लेखक के हाथ कांपने के कारण उसका बटुआ भी कांप रहा था। लेखक का बजट गड़बड़ा गया था। इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है बटुआ कांपने का मतलब था लेखक का बजट गड़बड़ा। तो ये प्रतीकात्मक तौर पर सेंटेंस इस्तेमाल किया गया है, बटुए का कांपना अर्थात बजट का गड़बड़ाना। और गड़बड़ाया क्यों था? क्योंकि लेखक वो अतिथि आ गए थे लेखक के घर पे और उनका पूरा बजट बिगड़ गया था। प्रश्न संख्या दो है, अतिथि का देवत्व कब तक सुरक्षित रह सकता है? हमारे यहाँ कथन है ना, अतिथि देवो भव। तो अब अतिथि देव कब तक रहता है और कब वो असुर बन जाता है, ये चीज इस पाठ के अंदर समझाई गई थी कि जो हमारा अतिथि है कब तक देव बना रहता है और कब वो असुर के रूप में आ जाता है। तो देव का देवत्व कब तक सलामत रहता है? कब? अतिथि के अधिक दिन ठहरने पे। अगर अतिथि बहुत दिन ठहरता रहता है तो उसका देवत्व संभला रहता है। अतिथि यदि अधिक समय तक किसी के घर ना रुके, अगर वो किसी के घर ज्यादा समय के लिए ना रुके, तब यदि अतिथि भेंट लेकर चले जाएं, यानी उनको गिफ्ट दे दो और वो चले गए, तो उनका देवत्व सलामत है। यदि अतिथि पेइंग गेस्ट की तरह रहे, यानी कि जैसे पेइंग गेस्ट रहते हैं, पे करते हैं और रहते हैं, उस तरीके से रहे, तो सही ऑप्शन हमारा इसमें है अतिथि यदि अधिक समय तक किसी के घर ना रुके। तो देव देवता क्या होते हैं? आते हैं, दर्शन देते हैं और दर्शन देने के बाद चले जाते हैं, तो वो देवत्व उनका रहता है। तो इसी तरह अतिथि भी होने चाहिए, वो आए, थोड़ा सा समय रहे और फिर चले जाए, तो उनका देवत्व सलामत रहता है। प्रश्न संख्या तीन है, लेखक अतिथि से क्या चाहता है? लेखक अतिथि से क्या उम्मीद रखते हैं? वह लेखक के ही घर में रहें, एक दो दिन और रुके, वह जल्दी चला जाए, या इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है कि वह जल्दी चला जाए। वो यही चाह रहे थे कि कई दिन रुक चुके थे, अब लेखक यही चाह रहे थे कि अब वो चले जाएं।
प्रश्न संख्या चार है, अतिथि को देवता कहा जाता है, पर देवता की क्या विशेषता होती है? अतिथि को क्या कहते हैं? देवता। मगर देवता की क्या विशेषता होती है? देवता अतिथित्व रहता है, देवता घर में ही ठहर जाता है, देवता दर्शन दे के चला जाता है, देवता किसी के घर में नहीं रहता। तो सही ऑप्शन है देवता की खासियत होती है कि वो दर्शन दे के चले जाते हैं। प्रश्न संख्या पांच है, लेखक पर किस प्रकार का आघात अप्रत्याशित था? कैसा आघात उन पे अप्रत्याशित, जो उन्होंने सोचा नहीं था और उन पे जो वो आघात हो गया था। मेहमान द्वारा कीमती सामान तोड़ देना, उन्होंने सोचा नहीं था, उन्होंने कर दिया। मेहमान का आना और रुक जाना, मेहमान का घर के मामले में दखल देना, मेहमान द्वारा अपना खर्चा स्वयं देना। तो सही ऑप्शन है मेहमान का आना और रुक जाना। उन्होंने ये सोचा नहीं था कि मेहमान आएंगे और इतने दिन के लिए रुक जाएंगे। प्रश्न संख्या छह है, लेखक को अतिथि से क्या उम्मीद थी? लेखक अतिथि से क्या उम्मीद कर रहे थे? वह कुछ काम करेगा, वह लेखक की मदद करेगा, वह अगले ही दिन चला जाएगा, इनमें से कोई नहीं। तो लेखक ने अतिथि से उम्मीद करी थी कि वह अगले ही दिन चला जाएगा, लेकिन वो रुक गए। प्रश्न संख्या सात है, शरद जोशी का जन्म कब और कहाँ हुआ? देखिए, जब हम कोई पाठ पढ़ते हैं, यानी कि जैसे हमने ये पाठ पढ़ा तो ये पाठ लिखा किसने? शरद जोशी जी ने लिखा है, तो हमें उनका जीवन परिचय भी पढ़ना पड़ेगा क्योंकि एमसीक्यूज में ये सभी कुछ पूछा जाता है। तो जैसे यहाँ पर बता रहे हैं, शरद जोशी का जन्म कब और कहाँ हुआ था? सन 1932 में जबलपुर में हुआ था, सन 1931 में कटनी में, 21 मई सन 1931 को उज्जैन में, 25 मई सन 1931 को भोपाल में। तो सही ऑप्शन है कि लेखक का जन्म 21 मई सन 1931 को उज्जैन में हुआ था। प्रश्न संख्या आठ है, अतिथि कितने दिनों से लेखक के घर पे रह रहा था? जो अतिथि आए थे वो कितने दिन उनको हो गए थे? पांच दिनों से, चार दिनों से, तीन दिनों से या छह दिनों से? तो सही ऑप्शन है कि वो चार दिनों से रह रहा था और पांचवें दिन तक लेखक परेशान हो चुके थे उनसे। प्रश्न संख्या नौ है, लेखक की पत्नी अतिथि के सत्कार से दुखी होकर क्या बनाने को कहती है? अब अतिथि चूंकि इतनी दिन तक रुक चुके थे, उनको अच्छे अच्छे पकवान खिलाए जा चुके थे, अब अतिथि जो उनकी पत्नी थी लेखक की, उन्होंने अब अतिथि के लिए इतने दिन बाद क्या बनाने की सोची? भाई परेशान हो गए तो क्या हुआ? खिचड़ी, पुलाव, आलू या खीर? तो पत्नी ने सोचा क्या बनाने के लिए कहा? खिचड़ी बनाने के लिए, क्योंकि अब तक सभी पकवान उनको खिलाए जा चुके थे चार दिनों तक।
प्रश्न संख्या दस है, तुम कब जाओगे अतिथि पाठ में लेखक ने कैसे लोगों पर व्यंग्य किया है? ये जो पाठ हमने पढ़ा है इसमें किस तरह के लोगों पर व्यंग्य किया है? राजनेताओं पर, फिल्म निर्माताओं पर, ऐसे अतिथियों पर जो आकर जाने का नाम नहीं लेते हैं, शिक्षा व्यवस्था पे। तो सही ऑप्शन है हमारा गा, ऐसे अतिथियों पे जो किसी के घर चले जाते हैं और फिर वहां से वापस आने का नाम नहीं लेते हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह है, लेखक की सहन शक्ति किस दिन जवाब देने लगी थी? लेखक की शक्ति कौन से दिन पे जवाब देने लगी थी? चार दिन तक रुक चुका था आगे, दूसरे दिन, पांचवें दिन, तीसरे दिन या चौथे दिन? तो सही ऑप्शन है कि पांचवें दिन जो है वो अतिथि लेखक की सहन शक्ति जवाब देने लगी थी। प्रश्न संख्या बारह, लेखक के अनुसार अतिथि के समय पर लौट जाने पर अतिथि का क्या सुरक्षित रहता? लेखक के अनुसार अगर अतिथि अपने समय से लौट जाते तो उनका क्या सलामत रहता? सामान, इज्जत, देवत्व या मान? तो सही ऑप्शन है उनका देवत्व समान जो है वो बचा रहता, लेकिन चूंकि इतने दिन रुक चुके हैं तो देवत्व यानी कि उनको अतिथि के प्रति जो सम्मान था वो सलामत रहता, मगर अब वो सलामत नहीं रह रहा था। प्रश्न संख्या तेरह है, लेखक अतिथि को देखकर तारीखें क्यों बदल रहा था? अब लेखक ने जब अतिथि को देखा तो वो तारीखें क्यों बदलने लगा था? क्या था? लेखक का तारीख बदलने का निश्चित नियम था, वो डेली नियम जो है तारीख बदलते थे, इसलिए वह अतिथि को तारीख बदलने वाला कैलेंडर दिखाना चाहते थे। वो दिखाना चाहते थे कि हमारे यहाँ एकदम अलग सा कैलेंडर रखा है, ये आप देखिए। वह अतिथि को अपने कार्यक्रम के बारे में बताना चाहता था, कि वो बताना चाहते थे कि मेरा इस कार्यक्रम है, आगे कुछ दिनों में ऐसा सा प्लान है, तो वो बताने इसलिए कैलेंडर दिखा रहा था। आगे है, वह अतिथि को ये बताना चाहता था कि उन्हें लेखक के घर आए कितने दिन हो चुके हैं। ये दिखाना चाहता था कि उनको यहाँ पर आए बहुत दिन हो गए हैं, अब उन्हें यहाँ से जाना चाहिए। तो सही ऑप्शन है कि वो तारीखें दिखाकर ये बतलाना चाहते थे कि अतिथि के लेखक के घर आए अतिथि को कितने दिन हो चुके हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, लेखक अपने अतिथि के से किस प्रकार की आशा रखता था? अब जो अतिथि उनके घर आए थे यानी कि मेहमान जो उनके घर आए थे, लेखक उनसे क्या आशा रख रहे थे, क्या उम्मीद कर रहे थे? आओ और अपना खर्चा स्वयं उठाओ, मतलब आप मेहमान बन के मेरे आओ लेकिन यहाँ पे अपना खर्चा आपको स्वयं अपने आप उठाना है। आओ और दो मही दो महीने रुक कर जाओ, आओ और यहाँ पे दो महीने रुको। आओ और दूसरे दिन सम्मान से चले जाओ, मतलब आओ दूसरे दिन वापस चले जाओ। आओ पहले तुरंत आकर बताओ। तो सही ऑप्शन क्या है कि आओ और दूसरे दिन सम्मान से चले जाओ, मतलब ज्यादा दिन नहीं रुको, एक दिन आइए, रुकिए, खातिरदारी कराइए और दूसरे दिन चले जाइए।
प्रश्न संख्या पंद्रह है, कहाँ जाकर लेखक के अतिथि से संबंध मधुरता से करवाहट में बदलना आरंभ हो गए? कहाँ पर भाई लेखक अतिथि जब शुरू शुरू में आए थे तो उनका बड़ा आदर सम्मान सब कुछ मधुरता थी संबंधों में, लेकिन ऐसा कौन सा समय आया जब उन दोनों के बीच के जो संबंध थे वो कड़वाहट में बदलने लगे था? जब अतिथि अपना खर्च देता है, लेखक को उल्टा सीधा कह देता है, लेखक के विरुद्ध षड्यंत्र करता है, जब वह अधिक दिनों तक ठहरता है। तो सही ऑप्शन है कि जब वो अधिक दिनों तक ठहरते हैं तब उन दोनों के बीच के संबंध कड़वाहट में बदल जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे हमारे ये बहुविकल्पीय प्रश्न समाप्त हो रहे हैं, यानी कि हमने यहाँ पर जो आपके टिकमा का आंसर थे वो हो गए। अब इसके बाद हमारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी कि हमारे वर्णात्मक क्वेश्चन आएंगे, जहां पे हमें डिस्क्राइब करना पड़ेगा जो कुछ लिखा उसे हमें पूरा डिटेल में लिख के उसको आंसर देना पड़ेगा। तो देखिए कैसे है क्वेश्चन पूछा गया है। प्रश्न संख्या सोलह है, लेखक ने अतिथि का स्वागत किस प्रकार किया, परंतु अतिथि परोक्ष रूप से लेखक को कैसी पीड़ा पहुंचा रहा था? अब क्या था, लेखक ने अतिथि का बहुत अच्छे से स्वागत किया था, हम सभी जानते हैं, लेकिन परोक्ष, डायरेक्ट नहीं इनडायरेक्टली। आपको क्या, आपको पता है परोक्ष का मतलब क्या होता है, इनडायरेक्टली, डायरेक्टली नहीं इनडायरेक्टली। तो वो किस तरह की तकलीफ पहुंचा रहा था, क्योंकि वो बहुत दिन तक रुक गया था, उनका बजट गड़बड़ा रहा था, इस तरह ज्यादा दिन रुककर उन्हें तकलीफ दे रहा था। तो कैसे लिखेंगे इसको देखिए, लेखक ने अतिथि का स्वागत बड़ी गर्मजोशी एवं स्नेह भरी मुस्कुराहट के साथ गले मिलाकर किया था, परंतु घर आए अतिथि ने राक्षस का रूप धारण कर लिया और वह अपने घर जाने का नाम ही नहीं ले रहा था। अपने इस कार्य से अतिथि स्पष्ट रूप से लेखक को पीड़ा पहुंचा रहा था। मतलब वो आ गए थे और जाना नहीं चाह रहे थे, और इस तरीके से वो एक देवता से असुर बन चुके थे और इन वो डायरेक्टली उनको इनडायरेक्टली जो है वो आ, परेशान कर रहे थे या उनको बहुत झुंझलाहट होती, घर में जैसे चीजें होने लगती ना उस तरीके से होने लगी थी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, लेखक मन ही मन अतिथि को क्या चेतावनी देता है? मतलब लेखक अंदर ही अंदर, सामने नहीं देता है, वो अपने मन के ही अंदर लेखक को, अतिथि को क्या चेतावनी देता है, तथा घर के अंदर का सौहार्द या स्वीटनेस कब कम होने लगती है, पाठ के आधार पर बताइए। घर के अंदर सभी जो हमारे जैसे घर के ही मेंबर्स हैं तो उनके बीच अपना एक सौहार्द होता है, स्वीटनेस, क्योंकि सबका अपना अपना स्पेस होता है। लेकिन घर में अगर कोई अलग पर्सन आ जाए तो हम लोगों के बीच एक अलग सा कुछ बटने सा लगता है। तो वो चीज़ स्वीटनेस कब खत्म होने लगी, जब अतिथि ज़्यादा दिन रुक के इंटरफेरेंस करने लगे थे सबके बीच में। तो क्या था, लेखक मन ही मन अतिथि को यह चेतावनी देता है कि यदि कल भी अतिथि जाने का निर्णय नहीं लेता तो उसकी सहन शक्ति समाप्त हो जाएगी। यानी कि जो वो अभी तक चार दिन तक सहन कर रहा है तो पांचवें दिन ये मन में चेतावनी देता है। फिर क्या है, किसी भी घर के अंदर का सौहार्द या स्वीटनेस तब कम होने लगती है जब बाहर का कोई व्यक्ति या अतिथि घर के सदस्यों के बीच अनचाहे व्यक्ति के रूप में रहने लगता है। यानी कि हमारे घर में अगर हम ना चाहें कि कोई व्यक्ति यहाँ पर रहे और वो रहने लगे तो उस बीच में क्या होगा, हम लोगों के बीच की स्वीटनेस खत्म हो जाती है, क्योंकि हम सभी का अपना अपना स्पेस होता है, वो कहीं ना कहीं ये जो है वो कम होने लगता है। इस वजह से हम लोग चाहते हैं कि कोई भी बाहरी व्यक्ति ज़्यादा दिन तक हम लोग के बीच ना रहे। क्वेश्चन नंबर 18 है, लेखक जानता है कि अतिथि देवता होता है, लेकिन लेखक क्यों चाहता है कि अतिथि लौट जाए? अतिथि देवो भवा, ये चीज है, तो लेखक ये चीज से अच्छे जानते हैं कि अतिथि देवता होते हैं, लेकिन तब भी वो क्यों कह रहे हैं कि ये जल्द से जल्द वापस लौट जाएं, ऐसा वो क्यों कहते हैं? लेखक भली भांति जानता है कि अतिथि देवता होता है और वह उसी भाव से अतिथि का स्वागत भी करता है। जैसे देवता आएंगे तो हम जैसे हम स्वागत करते हैं, घर में हमारे जब मेहमान आते हैं हम लोग बहुत अच्छे से स्वागत करते हैं, तो उसी तरीके से उन्होंने भी अतिथि का स्वागत किया। पर जब अतिथि ही अपनी गरिमा का ध्यान ना करते हुए उसके घर से जाने का नाम नहीं लेता और लेखक पर आर्थिक बोझ बढ़ने लगता है, तो वो चाहता है कि अब अतिथि लौट जाएं। मतलब बहुत अच्छे से उनका स्वागत किया, सब कुछ हुआ, लेकिन अब क्या है, अब उनको चले जाना चाहिए, लेकिन वो बने हुए हैं और उन पर आर्थिक बोझ, लेखक के ऊपर आर्थिक बोझ बढ़े, घर में कोई एक सदस्य बढ़ जाएगा तो खर्चे बढ़ने लगते हैं, तो वो बढ़ने लगा। तो उस कंडीशन में क्या हुआ कि अब वो चाहते हैं कि बस यहाँ से चला जाए, इसीलिए उन्होंने ये सारी चीज़ें सोची। क्वेश्चन नंबर 19 है, लेखक ने अतिथि को देवता ना मानकर राक्षस के समान क्यों माना है, स्पष्ट कीजिए। उन्होंने देवता ना मान के अतिथि को क्या माना है, राक्षस। ऐसा क्यों है? क्योंकि भाई देवता जो है वो क्या होते हैं, आते हैं, दर्शन देते हैं और चले जाते हैं, लेकिन राक्षस जो है वो बहुत दिनों तक हम लोग के घर में वास कर जाता है। तो यहाँ पर क्या है, अतिथि आए तो देवता बन के, लेकिन वो बहुत दिनों तक रह गए, तो इस तरीके से वो देवता से राक्षस में परिवर्तित हो चुके थे। कैसे लिखेंगे देखिए, लेखक ने अतिथि को देवता इसलिए नहीं माना क्योंकि देवता तो कुछ समय के लिए ही आते हैं और खुशियां कृपा प्रदान करके प्रसन्न होकर आशीर्वाद देकर चले जाते हैं। जब हम उन्हें बुलाने के लिए पुनः आग्रह करते हैं तो वे फिर आ जाते हैं, पर लेखक के घर आया अतिथि राक्षस की भांति बिना बुलाए आया, यानी कि वो उन्होंने बुलाया नहीं था, जबरदस्ती आया था, जैसे राक्षस आ जाता है, और जबरदस्ती रहकर घर की खुशियां, मधुरता और शांति निगलने लगा था, इसलिए लेखक ने उसे राक्षस माना। अतिथि बड़े मजे से लेखक के घर में रहकर स्वादिष्ट भोजन खा रहा था। वह बैठे बैठे सिगरेट के छल्ले उड़ाता और रात को खर्राटे मारकर सोता है।
उसे घर के सदस्यों के सुख दुख की कोई चिंता नहीं है। वह लेखक के लिए एक बोझ बन गया है, जिसके कारण लेखक के घर का वातावरण बोझिल एवं उबाऊ हो जाता है। तो मतलब क्या है, उसको बैठे बिठाए अच्छा अच्छा खाना मिल रहा है, सब कुछ वो एंजॉय कर रहा है और बाकी लोगों के ऊपर वो कष्ट। तो यहाँ पर वो एक जो है अब सभी पे बोझ बनने लगा था, इसीलिए लेखक ने अतिथि को राक्षस का स्वरूप प्रदान कर दिया था। प्रश्न संख्या 20 है, अतिथि को जाने के लिए लेखक ने किस किस तरह के संकेत दिए थे? उन्होंने कई तरह के संकेत दिए थे, जैसे लॉन्ड्री में कपड़े, उन्होंने बोला कि लॉन्ड्री में दें जो है वहां से जल्दी मिल जाएंगे। दूसरा, वो तारीखें कैलेंडर की बदल रहे थे। तो वो सभी संकेत आपको यहाँ पर लिखने हैं। तो कैसे लिखेंगे देखिए, अतिथि को जाने के लिए लेखक ने निम्न तरह से संकेत दिए। क्या था पहला संकेत? लेखक अतिथि के सामने उसे दिखाकर तारीखें बदलता है। तारीखें बदलते समय वह इस बात को दोहराता है कि आज कौन सी तारीख हो चुकी है। ऐसा करके वह अतिथि के को जाने की दिन याद दिलाना चाहता है कि मतलब आप कब आए थे और कब दिन हो गया है, अब आपको वापस चले जाना चाहिए। ये कैलेंडर के माध्यम से वो बता रहा होता है तारीखें बदलते समय। दूसरा है, उसे धोबी को कपड़े देने की अपेक्षा लॉन्ड्री में कपड़े देने का सुझाव दिया, जिससे कपड़े जल्दी धुलकर आ सके। तो लेखक अतिथि के कपड़े गंदे हो गए तो उन्होंने बोला कि भाई हम ऐसा करते हैं, धोबी को दे देते हैं, धुल जाएगा। तो उन्होंने बोला आप धोबी को क्यों दे रहे हैं, लॉन्ड्री में दे दीजिए, जल्दी आ जाएगा, क्योंकि आपको तो जाना होगा वापस। तो इनडायरेक्टली ये चीज़ वो समझाने की कोशिश कर रहे थे। तीसरा है, लेखक ने अतिथि से अपनी नाराजगी दर्शाते हुए उसे गप्पे मारना और साथ में ठहाके लगाना बंद कर दिया। उनके बीच का सौहार्द बोझिल बोरियत में परिवर्तित हो गया। तो जैसे कोई गेस्ट आता है तो उनसे बातें करना, गप्पे मारना, मजाक करना, ये होता है। तो शुरू शुरू के दो तीन दिन तो हुआ, अब जब अतिथि जाने का नाम नहीं ले रहा है तो लेखक ने ये सारा एंटरटेनमेंट बंद कर दिया। मतलब वो उनके साथ बैठते नहीं, बातें नहीं करते, वो अब खाली अतिथि ही अकेले अकेले बैठे रहते थे। तो ये भी इनडायरेक्टली एक इंडिकेशन था कि अब आप चले जाइए। चौथा है, घर में खाना डिनर से चलकर खिचड़ी पर आ गया। यह भी एक ठोस संकेत था अतिथि को वापस भेजने का। इस तरह लेखक ने अतिथि को शीघ्र घर वापस जाने के लिए कई संकेत दिए। तो अब क्या है, खाना पहले किससे शुरू हुआ? डिनर से, यानी डिनर का मतलब बहुत तरह के पकवान सब कुछ किया, लेकिन अब वो कहाँ पहुंच चुका था, अब वो खिचड़ी पे पहुंच चुका था कि मतलब आप खिचड़ी आप खा लीजिए और छुट्टी कीजिए। तो खिचड़ी हम कब खाते हैं, हम जैसे नॉर्मल दिनों में कोई घर में गेस्ट आए तो तुम खिचड़ी नहीं बनाते। तो ये इनडायरेक्टली इंडिकेशन था कि अब आपका टाइम खत्म हो गया, अब आपको चले जाना। तो इस तरीके से उन्होंने बहुत सारे संकेत लेखक ने दिए अतिथि को कि अब उन्हें वापस चले जाना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा ये जो टेस्ट पेपर था ये समाप्त हो गया। आप सभी को समझ में आ गया होगा कि आंसर्स को कैसे लिखना है, क्या करना है, सभी चीज़ों को आप एकदम टोटली क्लियर होंगे।
तो हमारा ये जो चैनल है Magnet Brains, इसके अलावा हमारा एक और चैनल है Magnet Brains Hindi. इसमें हिंदी मीडियम के जितने भी आपके सब्जेक्ट्स हैं उन सभी के वीडियोस दिखाए जाते हैं। तो आपके जानने में जितने भी स्टूडेंट जो हिंदी मीडियम में पढ़ते हो, आपके फ्रेंड्स में, आपके आस पड़ोस में, आपके रिलेटिव में, तो उनको ये बताइए कि आपको अगर पढ़ने में कोई भी परेशानी हो रही है तो आप हमारे इस चैनल Magnet Brains Hindi पे आइए और अपनी परेशानी का निराकरण करिए। हमारे चैनल पे आपको सारा कंटेंट, सिर्फ हमारे ही चैनल यानी Magnet Brains पे ही नहीं, Magnet Brains Hindi पे भी आपको सारा ही कंटेंट टोटली अरेंज्ड मिलेगा। कहने का मतलब ये है कि जैसे हम लोग अपनी बुक्स उठाते हैं, उनमें हम देखते हैं कि एक चैप्टर के बाद दूसरा चैप्टर, चैप्टर ओपन देखते हैं तो एक से एक कनेक्टेड टॉपिक से हमें हर एक चीज़ मिल जाती है ईजिली। उसी तरीके से हमारे चैनल पे भी आपको हर एक चीज़ टोटली अरेंज्ड मिलेगी। कहने का मतलब है आपका क्लास वाइज, सब्जेक्ट वाइज, फिर उसके बाद book wise, chapter wise, topic wise हर एक चीज़ टोटली अरेंज्ड है। आप एक टॉपिक देखेंगे तो दूसरा टॉपिक ढूंढने के लिए आपको इधर से उधर नहीं जाना पड़ेगा, तुरंत उसके बाद प्लेलिस्ट में उससे रिलेटेड टॉपिक नेक्स्ट है। जैसे आपकी बुक में नेक्स्ट टॉपिक वो है, उसी तरीके से हमारा भी वीडियो एक के बाद दूसरा अरेंज्ड है। तो आपको इसके लिए बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं पड़ेगी हमने एक टॉपिक पढ़ लिया, दूसरा टॉपिक पढ़ने हम कहाँ पे जाएं। इसीलिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए, क्योंकि हम आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझते हैं, आपकी परेशानियों को समझते हैं, कहाँ कहाँ आपको परेशानी आती है। तो सभी कुछ इन्हीं परेशानियों को ध्यान में रखते हुए हम अपने वीडियोस अपने चैनल पे वर्क करते हैं ताकि आप इजीली हर एक चीज़ कर सकें। तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.